Hello everyone, welcome to the English app. मैं करतार कर आज यहां पे आपको IP Class 12 की Mark Division के बारे में दिस्कास करूँगे. IP के अंदर हमारे पास तीन में टॉपिक से जिसमें हमारा पूरा Mark Distribution डिवाइने हैं. जो Java है वो आपके पास 25 Marks के आ सकती है, SQL 30 Marks का आ सकता है, जितना भी आपका theory का portion होगा, वो 15 Marks का आएगा. तो आएए हम एक-एक section को point by point डिस्कास करते हैं किसके अंदर कौन-कौन से important topics हैं. जो आपका theory का section है, उसमें IT Applications वाला जो chapter है, जो basically आपका last chapter होगा NCRT से, वो आपका 5 Marks का आ सकता है. इस chapter में आपके पास सुर्फ दो topics होंगे, जो आप करेंगे तो आप 5 में से full score कर सकते हैं. इसमें आप e-comments, e-learning, e-governance, इन तीनों में से basically कुछ भी prepare करके चली चाहिए, क्योंकि यह बहुत easy है, और इन तीनों में से कोई एक question आपको 3 Marks का आएगा नहीं आएगा. इसके बाद आपके बास एक 2 Marker question आएगा, जिसमें आप controls को select कर सकते हैं. हमारी question paper में जो last question होता है, वो basically IT applications का ही है. मैं उस question के बाद कर रही हूँ, जिसमें बहुत सारी controls होते हैं, जैसे की radio control है, या combo box है, जिसमें से आपको कुछ एक select करके, वो question के सामने पलब करना है. जो next chapter है, theory में वो हमारे networking है, इसके अंदर ये सारे अलग-अलग topics हैं, जिसमें से बहुत important questions आते हैं. For example, जैसे guided and unguided media है, इसमें से आपको कोई एक question आ सकता है, जिसमें या तो वो wireless के उपर आ सकता है, या wireless medium के उपर आ सकता है. Secondly, जितनी भी topologies हैं आपके पास, उसमें से जो start and bust topology है, उसके different का एक question आपको for sure आए हो. And जितना भी land, man and ban हैं, इन के अबना भी एक difference आ सकता है. इन दोनो topics के अगर मैं बात करो, तो इन दोनो topics में से दो questions आएंगा और उन दोनो questions के बीच में choices हो. Thirdly, जो denial of service के कुछ points है, four-five points, उस भूवला question definitely आपको two marks का आता है. And lastly, जो second chapter में जितने भी short forms हैं, उस में से कोई भी दो या तीन short forms आपको two marks के लिए आप. आईए अब हम discuss करते हैं SQL की, यह आपके paper में 30 marks का आएगा. जी हाँ, आप यकीन मानिये, यह बहुत ही easy topics हैं, आप बहुत easily 30 marks score कर सकते हैं. सबसे पहला topic है आपका keys का. आपको पता है SQL के अंदर सुर्फ चार तरीके की keys होती हैं, primary keys, foreign keys, alternate key and candidate key. इनकी definitions with इनका क्या purpose है, वो आप बहुत अच्छे से याद करके जाएं, क्यूंकि इसके अंदर से आपको definitely एक question आएगा ही आएगा. Next है हमारे पास table creation. ये एक three mark का question है, जो मैं आपनी पिछली वीडियो में भी discuss कर चुकी हूँ आपके साथ. आपको एक question देंगे, जिसमें आपको इक table का पूरा structure describe कर रहा होगा, और साथ ही में कुछ constraints भी लिखे होंगे. तो आपको ये पूरा का पूरा table create करके उनको दिखाना है with proper steps. Next, हमारे पास है कुछ commands, जैसे आपको पता है हमारी सारी commands तीन चीज़ों में divided हैं, DDL commands, DML commands and DCL commands. इनकी full form और इनके अंदर कौन कौन सी commands आती हैं, इनके बीच का differentiation, आप करके जाएए, इसमें से भी आपको questions आ सकते हैं. Next, हमारे पास TCL command है, यह बहुत लोगों को नहीं पता होगा कि इन तीनों को मिला कर हम TCL बोलते हैं, transaction control language, इसमें आपको commit, commit क्या होता है, वो क्या करता है, rollback, उसकी definition and save point. इन तीनों में से कोई दो आपको एक question में definitely for two और one marks आ सकते हैं. Next, हमारे पास SQL की बहुत major चीज है, SQL की commands. आपको मालूम है, बहुत सारी commands होती है, मैंने इसमें से सिर्फ दो commands लिखी हैं, जैसे कि like, between, इसके इलावा आप जानते हैं, in command होती है, list होती है, आपके पास not null आ सकती है, is आ सकती है, और आ सकती है. बहुत सारी commands है, बट ये दोनों ऐसी commands हैं, जो आपके paper में definitely आती हैं. इसके बाद हम आते हैं SQL के सबसे important topics पर, ये अकेला topic आपका 8 marks का है. जी हाँ, इस topic को हम joins बोलते हैं, जिसमें आपके पास सर्फ equi join हैं आपके syllabus में. इसके उपर पूरा 8 marks का question आता है, जो आपको दो अलग-अलग tables दिये होंगे, और उन दोनों को आपको join करके कुछ queries लिखनी हैं. इसका एक बहुत proper format होता है, आप उसको properly करके जाएं, ताकि आप easily इसमें 8 marks score कर सकें. Next हमाएं पास degree and cardinality आ रहा है, इसके बारे में भी मैंने previous video में discuss कर रहा था आपके साथ, ये भी 1 marks का question है, जिसमें एक table की degree, मतलब उसके कितने number of columns हैं, वो आपको बताने होंगे, and table की cardinality, मतलब उस table के अंदर कितनी rows हैं आपके पास, वो आपको count करके उसमें लिखनी होग The last and most important topic हमारे SQL के अंदर 5 group functions होते हैं, वो आपको discuss करने हैं, आप उसको properly अच्छे से पढ़ कर जाएं, जैसे कि count function है, max function है, min function है, इसके इलाबा हमाएं पास average and sum functions भी हैं, और कुछ हमाएं पास string functions and math functions हैं, वो भी आप बहुत properly करके जाएं, क्यूंकि उन में से भी कुछ questions definitely आपको paper में आ सकते हैं, आईए अब हम देखते हैं, Java का portion, Java हमाएं पास 25 marks के लिए आता है, बहुत बच्चों को Java बहुत difficult लगता है, मुझे पता है, बट ये कुछ topics आप कर लीजे, तो आप Java में बहुत अच्छा score कर सकते हैं, सबसे पहला topic है हमाएं पास data types के अंदर, data types म इन दोनों के बीच में क्या difference होता है, वो आप एक बहुत proper way में अगर tabular form में को लिख के दे देंगे, तो आपको इसमें two marks बहुत properly मिल सकते हैं, second हमाएं पास loops में हैं, कुछ entry and exit control loops होती हैं, आप इस topic को बहुत अच्छे से जानते ही होंगे, इसके बीच में आपको difference देना आ सकता है, thirdly, जितने बे selections होते हैं and iterations होते हैं, इन में please confuse मत हो जीए, iterations हमारे सारे loops हैं and selections में हमारे पास जो if वली statements आती हैं and switch वली statements आती हैं, सिरफ वही होती हैं, इन दोनों के बीच में क्या differences हैं, इनके अंदर कितने अलग-अलग तरीके के format आते हैं और हर एक का proper syntax देख इसना मत भूलिए, क्यूंकि इन में से कुछ questions आपके यहां error वाले questions में आ सकते हैं, उसके बाद आप जानते हैं आपको output के questions आएंगे, कोई 2 questions आ सकते हैं and यह 4 marks का होगा, output वाले questions में आप बहुत ध्यान से देखिए, अगर आपका यह question 2 marks का है, तो definitely उसके अंदर 4 errors होंग और हर एक error दूरने के आपको half marks मिल सकते हैं, next आते हैं हमाँ पास errors वाले questions, यह जो errors वाले questions हैं, जैसे कि आप जानते हैं, जो Java है, वो case sensitive है, by case sensitive I mean कि अगर आप उसमें capital में कुछ लिखोगे and small case में कुछ लिखोगे, तो दोनों का बहुत अलग-अलग मतलब होता है, तो errors वाले questions हैं, उसमें से एक error आपका definitely होगा, कि कोई चीज अगर आपने छोटी letters में लिखनी है, वो उनोंने capital में लिखा होगा, कुछ आपको अगर capital में लिखना है, तो उनोंने small letters में लिखके आपको दिया होगा, तो errors में से आप एक यां दो errors ऐसे easily identify कर सकते हैं, next आता है हम हमारा GUI application, मैं इसमें उस question की बात कर रही हूँ, जिसमें आपको एक proper GUI की screen दी होगी, आपको पूरे question में describe कर रहा होगा, उसका scenario, और आपको उसका एक code लिखना होगा, इस question के हम आपास 3 parts होगे, first part में आपको वो पूरे buttons का code लिखना होगा, जो आपको 3 marks का आएगा, second आ easy है, तो आप इसको please अच्छे से देख लिजिए, third आपके पास एक और button होगा, exit button, इसका एक one line का code है, जो one mark के लिए definitely आएगा ही आएगा, clear 2 minute के लिए मैं आपको कहे भी सकती हूँ, कि शायद आए, बट exit तो पक्का आएगा, next हमाए पास कुछ questions हैं, जैसी कि आपको एक if else में convert करना हो, same हमारे पास यहां पर iterations में है, एक for loop का question दिया जा सकता है, जिसको आपको while में convert करना हो, या do while में करना हो, या फिर do while का question दिया जा सकता है, जिसको आपको while में convert करना हो, या for में, या फिर while का question देंगे, जिसको आप for में, या फिर do while में convert करना हो, या फिर while क question आप तभी कर पाएंगे अगर आपको इन सब के proper formats पता है कि कौन सी चीज कहां पर आएगी और कहां पर नहीं आएगी next है हमाया पास कुछ functions string and math functions या आपको direct नहीं पूछे जाएंगे बट यह जो भी portion है या आपका errors and output वाले question के साथ combine करके आपको दिया जाएगा just to check कि आपको किनी knowledge है इन functions की उसके बाद एक बहुत important chapter है JDBC Java database connectivity बहुत teachers यह बोलती है कि यह सरफ project के point of view से important है बट आपके paper में इसके कुछ steps है चार-पान steps कि आपको Java और database को connect कैसे करना है तो वो steps जिसके अंदर driver manager क्या है इसका class का name क्या है उसका URL क्या है उसका proper code आपको कैसे लिखना है वो चीज़े आप please देखे जाएए क्यूंकि इसमें से भी कुछ questions आ सकते है इसके बाद एक और important chapter है यह आपके बास NCRT में अलग से chapter नहीं है बट सुमिता रोडा ने इसको एक two pages का chapter अलग से बनाया हुआ है inheritance इसके अंदर inheritance क्या होता है आपको मालूम है कि oops का बहुत important concept है inheritance तो इसको properly कैसे आप inherit करते है inheritance होता क्या है कितने type की inheritance हो सकती है क्या क्या keywords use हो सकते है वो आप करके जाएए कि इसमें से theory question आ सकता है polymorphism क्या होता है इसके सर्फ और सर्फ definition कर जाएए more than enough है and last जो हमारा html का चापता है उसके अंदर html के कितने type के tags है basically table के tags देख के जाएए और जो list के जितने tags है ordered list है unordered list है उसको कैसे लिखना है आपको वो please देख के जाएए क्यूंकि इन दोनों मेंसे एक question आता है and xml और html के बीच का जो difference है यह हर साल paper में आता रहा है और इस बार भी आएगा तो आप लीज हम दोनों के बीच का difference एक proper tabular form में ही लिख करा आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप please इसे like, share and subscribe कीचे and IP students से मैं मिलती हूशी था 1st April को 1 p.m. से 3 p.m. में जहाँ पे हम live आएंगे कि इस Κांभीी को बीच warriors इसे की आपकाश Şimdi कि आवा हैं हैać । झाल झाल